देखिए, कुंडली के अनुसार तो इन दोनों के 36 गुण मिल रहे हैं, सम्मंद बहुत बढ़िया रहेगा, जितना जल्दी हो सके, शादी का मुरत निकलवा ही लीजिए ऐसी बात है तो समय बरबाद नहीं करेंगे, जितनी जल्दी हो सके, हम ये शादी करतेंगे जैसा मैंने पहले कहा था, मैं भी शादी के लिए तैयार हूँ, आप एक बार बामा से पूछ ले तो, बामा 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 श्री शांत, यही नाम है ना तुमारा? श्री कांत आई थिंक यूर अमेजिंग जरा हटे दो अंकल श्री कांत श्री कांत हमारी जोडी बिल्कल परफेक्ट है मैं एक अच्छी लाइफ पार्णर पन के दिखाऊंगी तुमारी फैमिली सो लवली अंटी भी काफी अच्छी दिखती है और किट्स, आम श्यूर देल बामेजिंग कि अच्छी है कि अच्छी अच्छी प्रोब्लम अच्छी प्रोब्लम कैसी प्रोब्लम बिल्क्त तो क्या हुआ अब तो आ गया ना मैं राम प्रसाज जी का बेटा रुद्रा राम चन अल्सों बामा का बॉइफ्रेंड हूं उठीए तो क्या मतलब बामा मेरी होने वाली बीवी है अगर तू उसे शादी करना चाहता है तो मुझे मारना होगा अब खड़े होने को बोला तु अब टेंशन क्यों ले रहे हो मैंने कब बोला था कि मैं जरूर आउंगा और मैं आपका ही काम कर रहा हूं सर और जारा सोच कर देखिये कल कोई बामा को परेशान करेगा तो कि यह उसकी रक्षा कर पाएगा अरे बामा यह बात तो मैं भी अच्छे से जानता हूं लेकिन अ यह क्या कर रहे हो तुम क्या सर पांच सेकंड में भेहोश हो गया सर अगली बार ऐसी गल्ती मत करना मतलब कोई स्ट्रॉंग लड़का लेकर आईये मेरी तरह बामा मैं आ गए यह डॉन्ट वरी आणटी दो बचे से पले ट्रॉप कर दूँगा यही कल सुब आट बजे लेटरी अकेडमी से बाहर होना होगा फिर इस पर चार्शीट दाखिल होगा इसकी वज़े से मेरी बहुत बदनामी हो चुकी है मैं इसे ऐसे नहीं छोड़ूँगा इसे जेल की हवा खिलाऊंगा मैं एक्स्क्यूज मी सर मैंने और मेरी पतनी ने इसे बहुत समझाने की कोशिश की यह सब उसके फ्यूचर और रिकार्ड को खराब कर देंगे हमने उसे बहुत समझाया अब यह कोई छोटा बच्चा तो है नहीं जो इसे मार मार कर समझाएं एंड वी आल नो रुद्रा इसे मेरिटोरियस कारेक्टर लेकिन इस मामले में इस्टिल थिंग एक्सपरिशन इस अल्ट इस लेफ्ट यह स्कूल में पढ़ने वाला लड़का नहीं है बहुत बत्तमीज है इसे तो बात कर मारना पड़ेगा जबान पर लगाम दीजिए इनी बेटी पर कंट्रोल नहीं है आपको मेरे बेटे के पर चार्ट शीट लगा रहे हैं यह कहां का न्याय है आप जरा न्याय धर्म की बात मत करिये तो बहतर होगा एक ब्रिगेडियर के घर में घुसकर धमकी देना कितना बड़ा जूर मैं पता है मैं कुछ सोच कर तो मुझे करना आता है आप मुझे कंट्रोल में लाएंगी सर तो मैं घर जमाई बनके आपके घर पे आऊँ चुप कर तेरी जुबान ही तेरी दुश्मन है तुम शांतरो रुद्रा तुम जरा अंदर जाओं मैं क्यों अंदर जाओं तुम कहा जा रही हो चलो यहां बैठो आपनी बेटी को अस्ट्रेलिया भेज रहा हूं पर एक बात सुन लेचिए यह लड़का उसके जिंदगे में नहीं आना चाहिए सोच रहाओं कि सिविल्यं बनकर जियों सिविल्यं वो क्यों मेरा यह आर्मी ऑफिसर बनना तुम्हारे पापा को पसंद नहीं आपने अगर अगर मैं कोई डॉक्टर या एंजिनियर या बनिया की दुकान पर काम करने वाला होता तो वो हमारी इशादी करेंगे तुम चाहे दोबी हो या ऐटो ड्राइवर ट्रॉक ड्राइवर या बार ओनर तुम चाहे जो भी करोगे मैं तुम्हें ही बसंद करूंगी लव यू तु हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है सभी एकनीत कंंफ्यजन होरा है चलो उसे जलकर पूछ लेते एक बाइज नादी का क्या हुआ क्या प्रॉब्लम है मैंने आपको डिस्टब किया इसलिए सौरी मैं आपसे मैं मैं मचली पकड़ना मसाला डूसा मिसंडरस्टेंडिंग मिसंडरस्टेंडिंग तो वह लूजर संजे की गल्फ्रेंड है ना मैंने खुदी अपनी आखोंसे अब तू क्या बोलने वाला है एक साथ घूमते है फिर इतना ड्रामा क्यों कर रहे हूं मुझे संजे पसंद है मुझे नेल्सन से कोई लगावें मैं तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करती थी वक्त बिता दी थी इस सब के पीछे बस एक ही रीजन था यह सब इसलिए करती थी ताकि उसके बारे में जान सको तेरा मतलब तो वह क तुम्ही हो अचली मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूं तुम्हारे बारे में और जानने के लिए उसके साथ दोस्ती की थी अब तुम्हारे बारे में बहुत कुछ जान चुकी हूं सब कुछ जानने के बाद तुम और अच्छे लगने लगे हो एनिवेज हमारी पहले कि मैंने सोचा नहीं था बहले ही मैं अन्धी हूँ लेकिन मैं यह महसूस कर सकती हूँ कि तुम अब शर्मा रहे हो ठीक कह रही है यह शर्मा रहे है तुम यहां वो क्या है वो यहीं पर चलो यार I am very sorry नेलसन और दूसरा संजू वो अब भी यहां पे खड़ा है वेरी सॉरी हाँ वैसे रिहर्सल के लिए मुझे देर हो रही है तो अब तुम लोग अब जा सकते हो वाई शेखर हम बाद में मिलते हैं म्यूजिक डिरेक्टर की दरा जब लंबी-लंबी बाते छोड़ रहा था ना तभी मुझे शक हो गया था बाई शेखर बाद में मिलते हैं बाई नेलसन हम बाद में मिलेंगे यह लड़कियां भी न इस रहाट यार एई इधर देख तू टेंशन में क्यों है तुझे पता नह नहीं करेगा तो हालत इसकी जैसी हो जाएगी पहले नंबर निकाल फिर वाटसप पर चैट कर तुम बहुत खुबसूरत हो तुम्हारी जैसी दुनिया में कोई लड़की ही नहीं है यह सब बोलेगा तब जाकर वो ओके बोलेगी लेकिन इसने कुछ भी नहीं किया वो लड उसने ना बोला तो मुझे दूसरी नहीं मिलेगी क्या वाव वाट फ्रेंडशिप यह शुर इससे तुम्हें कुछ तक्लीफ तो नहीं होगी ना मैंने जो कह दिया फाइनल है डिसकेशन ओर अरे दोस्त तो जवाब नहीं है राधिका राधिका है मुझे पर्मिशन मिल किसी पर्मिशन ने पर्मिशन दे दिये नैलशन हें अहां कहीं मैंने उसे हट करिया यह वाट ग्रात शु 느끼न वुझे Soy Crush पर्मिशन दिचनल अक्वैरे वो कौन है में बाप है क्या वह थोड़ा मुझे पसंद है यह कहने पर मुझ पर हरग जत आएगा क्या है यह जोग मारी हो कल सब के सामने बोल रही थी कि मैं तुम्हें पसंद हूं न अब इतना गुसा क्यों कर रहे हो किसने गुसा किया हाई जो हुआ मैंने बता दिया ठीक है अब मुझ से मिलने क्यों आए हो इससे पहले मुझे कोई भी लड़की ने पसंद पसंद नहीं किया अब तुम्हारी लिए तो सब कुछ एक ही है ना ठीक से कुछ देख में नहीं सकती हो ना निल्सन हो या मैं क्या वर्क पड़ता है बोलो ना कि शेखर चाहे कोई भी चीज हो उसमें मानुफेश्रिंग इफेक्ट होता ही है चानते हो ना चाहे तुम कितना भी हख लाकर बात करो मुह से ही बात करते हो तुम जो भी कहना चाहते हो कम से कम पूरा तो कह सकते हो जब पहली बार मैंने तुम्हारी बात सुनी थी तब मुझे बहुत अच्छा लगा था उसके बात में तुम्हारी बाते चुपके चुपके सुना करती थी पता तुम्हें लगता है मैंने इक अलती कर दी मेरी कमी को मैंने कभी मैसर्स नहीं करें और अगर मेरा अंधा होना ही तुम्हें मुझसे दूर रख रहा है तो तुम मुझे अभी बता दो कि के लूहिए? के अथे तिम्हें भिता सुर्ण, वित्त देरा in अटेरा ही तुम्हें आतरो में वहा MARC आप सो दूर्ट तुम्हें अटेरा O यू precी रादिका रादिका शादी करने में इतनी जल्दी क्यों है सिर्फ शादी ही थोड़ी ना करनी है लाइफ में आगे भी तो बढ़ना है ना रादिका अपने फ्यूचर के बारे में जरा सोच कर देखो और जब शादी करनी है तो इसके साथ कैसे जिन्दीगी बिता पाऊगी सुनाओ मैं देख लूँगा आगे से हम ऐसे ही नहीं रह सकते हैं इस बात का मतलब क्या है वो सब छोड़ो पहले पढ़ाई खत्म करो उसके बाद यह सब सोचना सुनिए शादी तो करवाने वाले हैं तो अभी शादी करवा दीजिए मैंने कहा था ना बीच में मत बोला कर अब तक बात कर रहा हूं लेकिन आप मुझा मजबूर मत कीजिए उसके बाद नहीं तो मैं उल्टा सीधा बोलता हूं हमारा बच्चा होने वाले हैं कि अब तो हम शादी कर सकते हैं मैंने कहा था ना कि मत बोलो है किसी रहा है अब इनके में कोई जरूरत नहीं है तेरा भाई बहुत ही खुष्से में इस पार तो मत था चोड़ूगा नहीं चप्चापनी बाद से लिए बेकार में ऐसे क्यों मार खाते हो चाहिए क्या तुम इस लड़की वो कैसे सम्हाल होगे तुम पिछले हाफते ही हॉस्पिटल जाने के लिए बाइक में पैट्रोल नहीं था तो मुझसे उधार लेकर गया था पैसे अपने साथ-साथ इसकी जिन्देगी क्यों खराब कर र जानते नहीं हो यह अंधी है फिर भी मुझे अच्छे से जानती है आप से भी ज्यादा यहां रखो बहुत हो गया चली अब चलते हैं बच्चा पेड़ा होते हैं यह मैं आपको बता देंगे बाई अरे चोड़ ना चाने दे चलेगे तुम्हारी बाता संगर बहुत अच्छा लगता है मुझे लेकिन पूरी लाइफ क्या इस अंधी लड़की के साथ बिता पाओ के तुम पागर वो तो ऐसी फ्लो में बोल दिया लेकिन कुछ भी हो जाए पूरी लाइफ मैं इस अंधी के साथ ये बितांगा बगली किसके जैसा दिखराएगे मेरी जैसा या तुम्हारी जैसा बहुत सुन्दर है मेरी जैसा सच सच बताओ ना तुम्हारी जैसा है क्या इसकी आंखे और इसकी नांक सब मेरे जैसा ही है हूबाव मुझ पर गया है इसका चेहरा बिल्कुल मेरे जैसा दिखता है और ये मेरे जैसा ही मस्ती करता है ठीक है तो अब जली से तुम्हें से सोरी कहता है ठीक है मुझे माफ करतो मेरी बच्चे कुछ बताया भी नहीं मैं तुम लोगों को छोड़कर चला गिया था लेकिन अब तुम लोगों को छोड़कर कहीं नहीं जाओंगा प्रॉमिस राधिका श्री नीवासन डॉक्टर गिता की पेशेंट है अच्छा राधिका वो तब ने भाई के साथ चली गई भाई के साथ हां भाई के साथ चली गई तो तुम यहां के से मैंने यहां मुले आया था यह मेरी बैच्च मेट है तुम्हारे केस के बारे में बात करने के लिए बुलाया यह क्या कह रही है यहां से चलो तुम्हें कुछ बताना है राधिका की आँख की रॉष्णी बच्पन में ही चली गई थी क्या यह बात तुम जानते हो जानता हूं दस साल की उम्रे तक वो देख सकती थी लेकिन यह बातें अभी क्यों कर रही हो क्योंकि और भी बाते हैं जो तम नहीं जानते उसके प्री नेटल डाइग्नॉस स्ट्रेस रिपोर्ट्स आ गए हैं कि क्या कहा उसकी बेटी भी इसी कंडिशन के साथ जनम लेगी राधिका भले ही दस साल की थी जब वो अंधी हुई थी लेकिन उसके बच्चे आठ साल की उमर के पहले ही अंधे हो जाएंगे यह एक जैनेटिक डिसॉर्डर है इसका कोई लाज भी नहीं बुलिए मैडम राधिका की इस हालत में हम उसका अपरेशन नहीं कर सकते हैं कि इस पर में वो जानती है मैंने उसे सब बता दिया है देखो ऐसी सिचुएशन में तुम्हें उससे शादी नहीं करनी चाहिए हम उन्हें एक बड़ा आमाउंट देकर कंपेंजेशन कर लेंगे इससे उनका नुकसान कबर हो जाएगा इस बात को यहीं पर ख़तम करते हैं इसमें सोचने की क्या बात है तुम फिक्र मत करो मैं सब कुछ समहालूंगी तुम उसकी और उस बिल्चे की बिल्कुल भी फिक्र मत करो उस बच्ची को वो खुच समहाल लेटी वो हमारा बच्चा है क्या कहां वो बच्चा हमारा है रादिका हमारे खार में आकर यह दो क्या कर रही हो हमारे बच्चे का पैसला हम करेंगे कौन क्या बूलेगा मुझे किसी के राई की जरूत नहीं मेरी और बीवी के पीच मेरे बच्चे की मां बनने वाली है तो वो मेरी बीवी हुई तुम जाओ यहां से तुम मेरे साथ अगर तुमने एक शब भी का तो फिर कभी मुझे जिंदा नहीं देखोगे रादिका चेस्ट गो चला निकला यहां से रादिका आंकरे चलो यहां से रादिका? राधिका मेरी बातों को गुस्सा धूंकर ध्यान से सुनों अब मैंने तुमारी तरह ही दोनों आंकों पर पट्टी बांद ली है तुम जिस तरह इस दुनिया को महसूस करती हो मैं भी उसी तरह महसूस करने वाला हूँ इस तरह दुनिया को देखने पर बहुत अंधिरापन और अफसोस लगता है शायद मैं मसाक करना हूँ ऐसा सोच रही हो लेकिन ऐसा कुछ नहीं है तुम और बच्चा अंधे हो इस कारण से मैं तुम लोगों के साथ नहीं रह पा रहा हूँ ऐसा लगता है ना ऐसी आँखों के मुझे जरूरत नहीं है मुझ पर भरोजा गरूरादी का मैं सच कह रहा हूँ दुनिया कुछ भी बोले मुझे तुमारी जरूरत है बस इतना ही तुम मुझे नहीं चाहती कोई बात नहीं लेकिन मैं तुम्हें चाहता हूँ तुम भी और तुम्हारे पेट में जो बच्चा पल रहा है वो भी मुझे चाहिए राधी का एक बात बोला मैं भूल गया हम दोनों की तो एक ही लड़की पेटा होने वाली है तुम अगर नहीं आओगी तो मैं जानते दूंगा जल्दी आओ मैंने पास आओ मैंने पास आओ मेरी बास सुन रही हो ना रादी का मैं अगर उनृ आओगी अम अनुदी तुमारी साच चलेंगे लेचलों तुम्हें पता है मेरी आखे चली गई है जब ये बात मेरी बाबा को पता चली तो वो सारी कामधाम छोड़कर मेरे साथ टाइम स्वेन करने लगे हर वक्त मेरे साथ ही रहते थे एक बार हम लॉंग ट्रिप पर जा रहे थे मैं और मेरे पापा एक साथ एपो जाते समय हमारी गाड़ी खराब हो गई कार खराब होने के बाद पापा उसे रिपेर करने में लग गए और मैं चलते चलते वहां के पास ही एक बीच में पहुँच गई वहां के समदुर को देखते देखते बस वहीं बीच के पास बैठ गई समदुर की लहरे आकर मेरे पैरों को छू रही थी अंदर से मैं कुछ खबराहसी रही थी पर मेरे पापा मेरे पीछे आकर खड़े हो गए थे और तभी मुझे उनके गीले पैरों को देखकर समझाया कि वो वहां मेरे पीछे काफी देर से खड़े थे तब मुझे ऐसास हुआ कि मैं कहीं भी रहूं कुछ भी करती रहूं मेरे पापा ही मेरे साहरा है तो चलो हम चलते हैं कहां उसी बीच पर तुम लेकर जाओगे क्यों तुम्हारे पापा लेकर जा सकते हैं तो मैं भी बच्ची को ले जा सकता हूं हम भी बीच पर जाते हैं और वहां के पाड़ों पर खोशी से दिन बिताएंगे अच्छा होगा कोई और वहां पर आकर हमें पर परिशान ना करें हुप है एक का मेरी बच्ची को मेरे ब लगा जाओगे निए जाओंगा हुप है मेरी बेन हुथ हुए कि तो हान हुआ है हुआ होde तुमने इक बात नोटिस की जब यह रोती है तो तुम्हारे जैसे हग लाती है ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए और ऐसा होगा तो तो तुम इसे पसंद नहीं करोगे क्या और अगर इसे दिखाई नहीं देगा तो तुम इससे नफरत करोगे अरे तब तुम्हें इसे बहुत प्यार करूंगा अरे पैकर्स र्मूवर्स को बुलवा की करवा लेते यह सब यार कहां पसा दिया अरे वो पैसे लेंगे लेकिन कांव ठीक से नहीं करेंगे अरे तो जानता नहीं है वो सब कुछ जानती है तू मनिश्या के पीछे पड़ा हुआ था बदा दू मैं उसको मैं वो भी जानती हूं अब तो कोई फाइदा नहीं है रास्त चुलो डेए रास्त चुलो मुंबई में जू बीच है सापने साटो चैनाई में मरीना और केरला में गोवलम गोवा में कई सारे बीचेस हैं और तुन्हें उनके बार में मुझे तुमने बताया नहीं बोलो रादिगा जेकर हम हार बीच पर जाएंगे सुमारे साथ और अपनी बच्ची के साथ मुझे साथ कौन है बीच पाद में बीच बाद में मैं बहुत ज्यादा घपरा गए थी कि कहीं तुम लगों को छोड़ें हादिए हादिए चलिए आप पीछे चलिए जोट्टर चलिए आप पीछे हादिए लुट्टर पुल्स द्रॉप हो रहे है रादिक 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 तुम्हारे बिनाम्ये और मैक केसे रहेंगे। तुम्हारे हमेशा घुष्रो तुम्हारे मुझे बहुत अच्छे लगते हो। पूरी लाइफ इस संधी लड़की के साथ मिताब आओगे क्या तुम्पागर। अच्छे लाओगे लाओए पूरी ज़्या खाओगे कि लाओगे लाओव कर दो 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 कर ईत्तेय हुऄ गदेय देडंौ इत्तिततारा इत्तेय हुऄ गदेय दे डेडंौ I'mman, that's hard to protect me sometimes I will friendly.. झाल झाल जल्दी आईए जस्टिन शीटिल ब्रीदिंग हमें हमें एक गड़ी के अदर से हॉस्पिडल ले जाना होगा अरे मेरे हाथ पैर कांप रहें मैं ठीक से गाड़ी नहीं चाहिए जल्दी आईए उठाईए इससे जस्टिन ये बात हारनी को ना पता चले आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए देखिए इसे कुछ नहीं होने वाला हम जल्दी हॉस्पिटल पहुच जाएंगे आप डॉक्टर कादर को फोन लगाईए अरे अगले हफते तेरी और हारनी की शा जाएंगे समझ नहीं रहे हो तुम आप कैसी बाते कर रहे हैं डॉक्टर को फोन लगाईए ना प्लीज है सुनो यहां कुछ भी हुआ ही नहीं और हमने किसी को नहीं देखा और वैसे भी हमारी कोई गल्ती तो है अगर यह आदे घंटे में हॉस्पिटल पहुच गी तो हम इसे बचा पाएंगे अंकल तुम्हें भगवान के उपर भरोसा है ना तो इसे भगवान बचा ही लेंगे हम इसे यहीं सड़क पर उतार कर यहां से चलते हैं उपर वाला हमें कभी माफ नहीं करेगा वो भी जिंदा है देखिए सांसे चल रही है उसकी बेटी मैं जो कह रह रोको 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 जस्टीन अंकल पीछे देखिए अंकल लगता है इसकी जान चली गई झाल गजेखिए परेँ परेट्र परेशिंघ sudah भड़ को बचल कर दो रही हुआ है अंकल भी जो, गत्यास है जो, आप कर दो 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 एश्वन ये इश्वर ये तुम्हारा भक्त है इसे माफी दो और इसकी आत्मा को शांती दो इस धर्ती से छुटकारा पाकर अग ये तुहारे पास आ रहा है इसे जन्नत में जगह दो तुम्हारे पिटाजी नहीं उनकी तबित खराद है आमीन आमीन बहुत ही नेक इंसान थे हम सब को छोड़कर चले गए अंटी प्लीज अल्टी किया अंटी रूए मत अंदर आये यहां सब खाना घा रहे हैं प्लीज आये मरने से पहले अंकल ने कहा था कि जस्टिन उनकी बेटी को अच्छी तरह से समभा लेगा और यही उनकी आखरी इच्छा थी मेरी और जस्टिन की शादी के लिए डाड कभी नहीं माने के ऐसा सोच रही थी मैं पर डाड तो डाड होते हैं मेरी बात आज तक उन्होंने कभी नहीं टाली है मुझे तो याद नहीं है मा नहीं है ऐसा उन्होंने कभी महसूस ही नहीं होने दिया डाड और जस्टिन दोनों पिस्निस और पोस्टनल लाइफ को कभी मिक्स नहीं होने देते कित्ने भी बड़े परिशानी हो घ़र तक कभी नहीं लाते उसे हैं जाहें कितने भी बड़ी मुश्किल क्यों ना हूँ उसे परसॉनली ही रखो यही डड़ी ने सिखाया था ये दुनों लोग मिलकर क्या करते हैं यह मैं नहीं जानती है लेकिन यह जानती हो कि इन लोगों ने मेरे पीछे बहुत कुछ किया है कि सच कह लिए उन्हाइव पूंचने ही वाला हूं मैं अल्मोस्ट पहुंची गया हूं ठीक है ठीक है कि सच कि वह लोग आगें क्या मैं आदे घंटे से वेट कर रहा हूं यहां पर कोई नहीं आया अगर पांच मिट में कोई नहीं आया तो मैं चला जाओंगा समझ गया ना वह लोग आ जाएंगे सर हलो उनकी बातों मैं कर तुम मेरा टाइम बरबात कर रहे हो नहीं सर वह फोन करें तो अटेंड मत करना नहीं सर लेकिन वह लोग अच्छा दाम देंगे ऐसा बोला था बस करो लगता हूं हमारसाद मजाग कर रहे हैं जस्टिन मैं आठी के घर से निकल चुकी हूँ कहां हो तो मुझे आने में दूफंटे लग जाएंगे तुम तयार रहना फादर इब्राहम ने चर्च में फांक्शन रखनें के लिए दस्तारी की डेट दी है मेरे ख्याल से हम ही जाकर उनसे एक बार मिल लेना चाहिए हाँ अठीक है और डाड़ी के इंश्रस के बारे में कुछ पता चला नहीं उसमें थोड़ी सी फार्मालिटीज बची है अभी और क्या अब सुनो मैं तुमसे बात में बात करता हूं क्यों क्या हो मैंने कहाना बात में बात करता हूं जस्टिन हुआ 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 अुसर में खुष पहुआर। पह ऑग tätä करेमश ओरेखने धुड़़ अ अिम्यवांज टुर हील्ह जार। Are you okay? कोशिश करो उठने की अच्छे से सांस लेते रहो हलो मैं वहाँ एक पिशन्ट लेके आ रहा हूं जी है वह एक अच्छेंट केस है मैं बस बीसी मिनिट में वहां पहुंच जाऊंगा जी मेरा नाम है डॉक्टर त्री लोग क्याए कुछ नहीं होगा कम ओन कुछ नहीं होगा ब्रीज लेते रहो अपनी आखें बस बंद करना नर्स डॉक्टर को बुलाइए इमेडियेटली इसे एमजन्सी में एड्मिट कीजिए अक्सिजटन केस है ना यह 90% डैमेज हो चुका है इसे एड्मिट कीजिए और ट्रीटमेंट चुरू कीजिए सर अक्सिजटन केस है तो पुलिस में कंप्लेंट कर नहीं होगी तब तक इसकी जान चली जाएगी उसके बाद ट्रीटमेंट का क्या फाइदा जल्दी कुछ कीजिए सर आपका नाम तरी लोग तरी लोग शेखर ओके हुआ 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 जस्टन स्यादस ट्रेन मत लो एक अवते तक और बीन रहेगा ऐसा डॉक्टर के रहे हैं वह किदर है कौन जिसने मुझे यह एड्मिट करवाय ओ डॉक्टर ट्री लोग की बात कर रहे हो वह तुम्हारा ऑपरेशन होने तक यहीं पर थे कल रात भी आये थे फिर से आउंगा ऐसा कहकर गये हैं बात कर नहीं हैं उनसे नहीं मेरा मतलब क्या यहां हर्डी मुझे हैं से जल्दी से ले जाओ जित्तक्राय जल्दी हो साथ कि मुझे यहां से डिस्चार्ज़ करकर गहर ले जाओ वह हमाएड्रस जानता इक्या यह जो अपतर है समझने की कोशिश करो मैं उसे नहीं मिलना चाहता हूं जस्टिन वोट्स रॉंग माडम वो जानवरों के डॉक्टर त्रिलोक आए है उन्हें बुलाओं क्या हाई प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से इसे दवाईया दे रही हो ना अभी अभी होश में आया है काफी परिशान देख रहा है शायद बौरी में पेन है चिंता की बात नहीं है एक हफ्ते में ठीक हो जाएगा दो महीने इसे कंप्लीट बेड ड्रेस्ट लेना होगा एक आदा घंटा वी इधर उदर हो जाता तो हम जस्टिन को बचा नहीं पाते सही वक्त पर भगवान ने आपको वहाँ भेज दिया था कुछ दिन पहले मेरी बीवी कार एक्सिडेंट में मारी गई थी तब भगवान ने उसे बचाने के लिए किसी को नहीं भेजा जस्टि वेसे मैं तो यहीं हूँ ढरने की कोई बात नहीं है मैं बात में फोन करता हूँ अजेस्टिन क्यूं रोरह हूं अब जस्टिन बात म है बता हो लो पाहुत बशल्क हो गई काल में बस्ते बहुत बढ़े घलती हो गई है हलो हार नी बोल रही हूँ हाँ बोलो न कहा हो दो यहां एक पेशन्ट के साथ हूँ खाना ना खाने के लिए जिद कर रहा है हाँ लेकिन अब ठीक है बोलो न किया आप जरा हॉस्पिटल तक आए सकते हैं जस्टिन आप से मिलना चाहता है ओ वसे आज इविनिंग में आने वाला था कोई बात नहीं अभी आता हूँ एक घंटे में आज आओंगा थैंक यू इस ओके डोज चेंज किया है न आज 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 त्री लोग आए है आ ये शूर अबार दस हाँ यस ठीक है तो मैं चलती हूँ समझ में नियाता कि उसे कैस फेस करूँ तुम घर चली जाओ मैं कॉल करूँगा हूँ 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 अरे वाह पहली बार आपको मैं उठते वे देखना हूँ है अब कैसा लग रहा है जस्टिन सर आपको कैसे ठेंक्स कहूं में समझ में नहीं है अरे ठेंक्स मुझे मत कहो बलकि तीरुपती जी से कहो उनके दर्शन के लिए जा रहा था तभी आपको देख लिया और बचाने में काम्याब भी रहा हूँ हरनी कहां गई सर आपको एक बात बतानी थी क्या पता नहीं आप कैसे रियक्ट करेंगे लेकिन आपकी वाइफ के बारे में उसे कैसे जानते हो तुम जिस गाड़ी से उसका एक्सिडेंट हुआ था उस गाड़ी में मैं भी था गाड़ी हारने की पिता जी चला रहे थे लेकिन रास्ते में ही गाड़ी के अंदर उनकी जान चली गई थी एक्सिडेंट के बाद चार साल तक मैं चैन से सो नहीं पाया मैं सोच रहा था कि उसके घरवालों के इंफॉर्म कर दू कि असल में क्या हुआ था उसे बचा रहे की कोशिश की लेकिन हम बचा नहीं पाए मैं अधर से टूट गया अगर मैं माफी मांगो तो भी माफी का अधिला सकते हो सर अधिला सकते हो या नहीं पार्शल पेरालेसिस लगता है डोस कम है मैंने ठीक से इंजट नहीं किया कैसे गलतियां हो जाती है सिर्फ बीस मिनट बचे हैं पहले तुम्हारी बोलती बंद होगी उसके बाद सांस रुख जाएगी और बिना ऑक्सिजन के हार्ट एटेक आ जाएगा आँखों के सामने अंधेर चाने लगेगा तुम्हारे ससुर जी के खाने में भी मैंने 30 ml मिलाया था फर्स टाइम है न इसलिए यह सब लग रहा है मेरी बातों को सुनने से पहले ही वह वहीं पर टपक गया है अच्छा होता मेरे बारे में चान कर मर जाते हैं वह तडप तडप कर मर रहे थे जो मैं खोशी से देख रहा था तेरी यह मौद भी मैं लाइव देखना चाहता हूं मैं और आईशा बैंगलूरू में रहते थे जाती वाद की वज़े से हमें बहुत परिशानी जहलनी पड़ी शादी के बाद हमें दोनों के खरवालों को मनाने में पूरा एक साल लग गया था और उसके बाद हनीमून बहुत ही प्लान करने के बाद हम दोनों यहां आये थे आईशा को हिल स्टेशन्स पसंद नहीं थे मैंने ही उसे यहांने पर मजबूर किया एक्सिदेंट के बाद मैं वापस गाओ नहीं गया यही पर छोटा सा क्लीनिक शुरू करके प्रैक्टिस शुरू की तुम लोगों का पता लगाने के लिए बहुत तकलिफ उठाई गाड़ी के बारे में जानने के लिए मैं एक्सपर्ट हो गया था जब गाड़ी के ब्रेक मैंने प्लान बनाया था उसी तरह तू जिन्दा बजगिया जहां मैंने आईशा को खोया वहीं पर तुझे पकड़ने का सुराग भी मिला और मैं सक्सेस हो गया सिर्फ तेरी गाड़ी के टायर के निशान को रख कर तेरी गाड़ी का पता किया तेरे जैसी गाड़ी कई लोगों नहीं रखी थी हलो हाँ नमस्ते भाईया मेरा नाम आनंद है सर एक ज़रूरी बात करनी है मिस्टर चार्ल्स सर मुझे एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन चाहिए थी एक एक को मैं चुन-चुन करहून रहा था कि कहीं से कोई सुराग मिल जाए एक कार की डिटेल चाहिए सर हाँ पुछ यह क्या पुछ नहीं कुछ सवाल है उसका जवाब देंगे सर हाँ वो गाड़े ब्यम डब्लू थी फाइफ टू फाइफ टू फाइफ टी ठीक है सर ऐसी चान बिन करके वो गाड़ी फादर देव सगायन की है यह पता चलने तक तीन साल बीद गए थे हाँ बोलो थामस बोल रहा हूँ तेरे ससुर की आवाज को जब मैंने सुना तब मुझे पता चला कि वो लोग तुम ही हो वो पैसे तो दे रहा है ना तो गाड़ी बेचने में तकलीफ क्या है फूर रुखा मेरे कोशिश कामियाभी में बदल गई तीन साल के महनत का फल मुझे मिल गया इतने सालों में उस तेन उस आवाज को मैंने पहली बार सुना मेरे आईशा के मरने की वज़े वो आवाजी थी तुम दोनों की बातों को मैंने साफ साफ सुना था जब वो घुट-घुट कर मर रही थी हमें एक गंड़ी के दिर से होख पड़ ले जाना होगा जस्टर ये बात हारनी को ना पता चले इस लड़के को कुछ नहीं होगा भगवान इसे बचा लेगा आप जानी दोस्तर पहुच जाएगे आप दोक्टर कंडर को फूर लाएए आईशा सुनो, यहां कुछ भी हुआ ही नहीं और हमने किसी को नहीं देखा इस लड़की को हॉस्पिटल में ले जाकर भरती करवाने के बाद हम सब मुसीबत में पास जाएगे समझ नहीं रहे हो तो तुम्हें भगवान के उपर भरोसा है न तो इसे भगवान बचा ही लेंगे हम इसे यहीं सड़क पर उधार कर यहां से चलते हैं स्टॉप, स्टॉप, प्लीज आईशा आईशा तेरी गाड़ी से अक्सिडन्ट होने के बाद भी वो जिन्दा थी तेरे ससुर ने कहा था न कि भगवान उसे बचा लेगा तब भी वो जिन्दा थी तुमने जब कहा कि यह हरनी जैसी है उस वक्त भी वो जिन्दा थी तुम लोग उसे रोड़ पर छोड़ कर चले गए लेकिन मेरे आने तक वो सिंदाती ते लोग आशा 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 उस दिन मैंने फैसला किया चाहे मेरी पूरी जिन्दे की चली जाए तुम लोग दुनिया के किसी भी कुने में जाकर चुपो मैं तुम लोगों को ढून लूँगा मेरी आशा की जान जिस तरह पल-पल निकल रही थी उसी तरह तुम्हें भी तड़बना चाहता हूँ याँ हर पाप की सजा मौत होती है वैसे तुने मुझे पूरा सच बताया सुनकर अच्छा लगा रस्ट इन पीस यॉर गुड मैन बट नॉट गुड इनफ क्योंकि अगर तु अच्छा होता तो आईशा अच्छ जिन्दा होती बाई जस्टिन आईशा की पोस्ट मॉटम रिपोर्ट पढ़कर मैं पूरी तरह तूट चुका था उसकी शोल्डर की हड़ी तूट चुकी थी और तब मुझे बहुत दर्द हो रहा था और उस दर्द के बारे मैं किसी को नहीं बता सकता शी वॉस प्रेगनेंट तुने सिर्फ एक नहीं बलकि तीन तीन जाने ली हैं तो उसकी सजा तो तुझे मिलनी चाहिए हलो अरे कहा हो तुम अरे यह जंगल है यहां पर जंगली जानवर रहते हैं देन कैच आप हो यह बात है अच्छा तुम्हें पकड़ने से पहले मैं दलेर महंदी का गाना सुना कर दिखाऊं टुनक। बोह किस्टेए मैं अरे गत्राइब यह गया है आरे कि इस आदमी के भरोसे मैंने तेरी शादी इससे करवाई यहीं मेरी गलती है पेकार में वक्त बर्बाद मत करो बीवी को लेकर जाओ शिवा चलो बैग लेकर आओ इसके पाद एक पल भी यहां नहीं रहना है शिवा चलो मेरी साथ शिवा अब ही तुम्हें यहां से खाली हाद जाना होगा तुम्हें इसका साथ कभी नहीं मिलेगा इस जनम में तुम इस बच्चे की छाओं तक हो लो जो ब 모든 दो बिवा जो झाली हो श्रकाogene के पाओं सेदू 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 से फे बायत सेदuğ सेदू सेद चो आह कर दो किया कर रहा है तू कितनी देर से फोन लगा रहा हूं चल दिया चल दिया चल दून वह बहा हूं जख़का तून वह बहादे को ऩदिन दो करें और ओर सब्सक्र rozm स्माइल है चल चलता हूँ अरे वो मर गया हॉस्पिटल लेकर जाएंगे तो भी मरेगा कंफर्म क्यों मैं सही कह रहा हूँ ना भाई देखा आज कल अपन एकडम सही से काम कर रहा है कोई भी चूक नहीं समझे तुने कभी जंगली सुवर देखा है क्या जंगली सुवर क्या बोल रहे हो हमारा प्लान पर पट्टी बांदी जाएगी ना तो भी जंगली सुवर दिखेगा अब बख्वास बंद कर वरना तेरा मुह तोड़ दूगा समझा वहां इतना सच बोल रहा है मेरी बात ज्यान से सुरो उसे जान से मत मारो हां बस हाथ पर तोड़ने से काम चल जाएगा समझा ना अच् मेरे प्यार का यार नहीं कोई अच्छा गाना का है हमेशा पुराने गाने गाता है कोई नया गाना सुना ना अभी लो देखा है पहली बार साजन की आखों जो गाने मुझे पसंद नहीं है वो मैं सुनना नहीं हुदों अ अच्छ गाते रोगाते रोगाते रोंड रोने से कुछ नहीं होने वाला मैं हुदों अच्छ पहलेक है टीक है टीक है मैं आता हूं शिवा चलो है चलो है चलो है इतना खाता है जहां बैढ़ता है वही खाता रहता है तेरे बाप की घर का खाता हूँ हमेशा मेरे खाने के पीछे पढ़ा रहता है इस घर में कुट्टा है क्या यह खाना उसे मत खिलाना वरना वो मर जाएगा बहुत ही बक्वास खाना था कि स्माइल है कि सर खाना खाने जा रहे हैं क्या हो नहीं अभी आ रहा हूं अच्छ जिसे आप लोगों ने मारा वह पावरफुल है अभी ऑस्पिटल में है सर फट गया उसका उसके शरीर से बहुत ज्यादा खुन निकल चुका है एफायर किया हुआ है मैं समालूंगा बड़े खरका लड़का है तो क्या हमें अंदर कर देगा खुश नसीब है जिन्दा बच यह तु बहुत जबान चला रहा है हमारे भाई के बारे में जानता नहीं है तु नहीं यह सब तु जान बुचके कर रहा है क्या यार हम इससे क्यों बहस कर रहे है चलो ना उसको फोड़ देते हैं कर दो जाए है कि यह जाए है तुम लोग ने उसे मारा वह घलत नहीं था इसे को पता चले बगार अगर मारा होता ना तो अभी तक चैन की नींद सो रहे होते तरह भाई ने बॉल से लोगों का खून किया लेकिन आज तक वो मेरी वजह से पुलिस के हाथ नहीं लगा हाथ तूखा मेरी तरह वह भी जाता है लेकिन मेरी तरह बनने के लिए गट्स चाहिए पर तुझे अभी शोन कल तुभी और लोगों के साथ आजना है जानका यह पिट यह पिएगा यहा अगगा लो आ गया बड़ा सरपंच गाउं में सबकी पंचायत करता है लेकिन खुद के घर में क्या हो रहा है उसे नहीं पता लगता है अभी भी बहुत घुसे में है यहां से भागना ही ठीक रहेगा तो यह अब तक जिन्दा है मुझे लगा कि किसी के हाथों यह मर गया क्या इसे ज लामत हमको क्या अल्दूफाल तो गुंड़ा समझाए क्या जो कोई भी आकर तपका के चला जाएगा बहुत हुआ अब मुझ बंद करो ज्यादा बोलोगे ता जबान खीच लूंगी मैं जाओ यहां से आएं तो मेरे दर्वासे पर कदर प्रतने की हिम्मत बढ़का और नफरत करते हो और मेरे बेटी से प्यार अब बर्दाश्ट नहीं करूंगी इस बच्ची के वाज़ा से ही तो मेरे साथ रह रहा है ना हां साला प्यार करता हो गया दर्वासा खोलो खोलो दर्वासा हुआ सईनौ सब्सक्राइब सक्षिव तुम्हा मुझसे प्यार नहीं करते ना जवाब तो जवाब तो झाल झाल कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि मैं तुम दोनों पर चल्दा रही थी लेकिन इसकी वज़ा पूछी तुमने कि अच्छा कि दोनों को इतना खराब खाना दे रही थी खमसिका में एक बार पूछ्टो लिया होता चोड़ों तुम्हें किसी बात से फरक नहीं पड़ता अरे तुम भी अपने भाईया जैसे हो गए ना रात को घर जल्दी आ जाना ठीक है मैं बुलाता हूँ अब फोन रख अले रखना अरे रखना भाई हम लोग दस मिरट में पहुंच जाएंगे ठीक है ना ठीक है अरे इतना घुसे से क्या देख रहा है भाई ने बुलाया था चल अब चल निकलते हैं भाई हमारे हालात को भी तु समझे किसी काम के नहीं हो तुम लोग छोड़ो जाने दो कि इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता अब एसीपी अभी स्पोर्ट पे आ रहे हैं बॉड़ी को अब यहां नहीं रख सकते हैं तुम यह पहले भी कह चुके हो पपा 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 पपप पपा पप पुम पापा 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 चले जाओ मुझे किसी की भी जरुवत नहीं है चले जाओ सब लोग जाओ जाओ कि शीवा है शीवा मेरबानी करके अपने भाई को यहां से ले जाओ ने तो तिर पापा से मार मार के लाश बना देगे तुसे बोल कि वह यहां से चला जाए पापा जाओ पापा जाओ मुझे किसी की भी जरुवत नहीं है पहले मुझे तेरी मा छोड़ कर चली गई और बाद में तू भी इसे ले कर जा रहा है अच्छा ही कर रहा है तू बहुत अच्छा कर रहा है ले जा इसे ले के जा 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 मुझे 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 किसी की भी जरुवत नहीं है चले जा सब लोगे हां से कि अच्छा हमेशा की तरह यहां पीने आये थे उनके बगल में एक आदमी बैटके पी रहा था फिर अचानक उसने बंदुग निकाली और उन्हें शूट कर दिया सर उसादबीं के बारें में जानते हो उसका हुलिया याद है समध्य नहीं सर है उसका चेरह याद अ नहीं सर मुझे कुछ ठीक से याद नहीं बराबर देखनी पाया हम सरिक सी सीटीवी कैंड्य करेंगे तो परद तु चुपकर क्षै कुछ नहीं सर वो तक आग यह니다 मेरे सवाल का चवाब दो सेर अगर सेसीटीबी फुटेचेक करेंगे तो पता चल दाएगा सेर पता चल दाएगा इसकी फोटो अपने हर आद्मियों तक पहुचा दो इससे टपकाने के बाद ही हम कोई दूसरा काम करेंगे इसका नाम विश्णू है मुम्बे में ट्रांसपोर्ट कंपनी चलाता है और इसी वजह से वह गोवा केरला ऐसी जगाओ पे घूमते रहता है त्रांसपोर्ट का दंदा है इसलिए कई जगा घूमता रहता है अभी वह यहां पर नहीं है मुम्बे चलागे होगा वापस मँदोगो क्यों खाता है यहां रहता है क्योंश धुज़। यहां जोगो क्योंश लोग। एल्टाद सेव negotiations क्योंश यहां रहता है बाका już अच्छानक तुम्हें अपने बाप पर इतना प्यार कहां से आ गया बताओ शिवा मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ मच जाओ शिवा मेरी खादिर मच जाओ कम से कम हमारी बच्ची की बारे में एक बार तो सुचो माच जाओ शिवा हमारी सिंदिकी के बारे में सुचो शिवा शिवा मेरी बात गोर से सुनो जितनी जल्दी हो सके तुम्हे काम खतम करना है और फिर यहां वापस आना है समझ गये कि इसे पुलाया है क्या चलना अब तुम क्यों बहार आयों जाओ दोनों जाकर अंदर बैट जाओ होँ क्योंतो हो चलना है कि विश्णु नॉर्म से लगता है भगवान का अदमी है उसका असले काम दूबई में है अरे तु मेरे को धंदा सिखाएगा मैं बताओ तेरा मार्जिन क्या है तेरे घर के अंदर घुसके पैसे कैसे वसुल करने मुझे अची तरह से मालूम है यह पूरी मेरे को मत बान समझा न है निलेश का 15 लाख आने वाला है भाई तुम लोग जाओ आज काम नहीं होने वाला ह कि रूलिंग पार्टी से लेकर ऑपोजिशन तक सबका खर्चा बाटा हुए उसके साथ कि यह कोई छोटी मुर्गी नहीं है यह कि अधर आ कि लगता है इसकी सटक गई है किसी और की मुसीवद अपने सिर पर क्यों ले रहा है पेगानी शादी में अब्दुल्ला मत बन विष्णू का और इजनल बिजनेस दुबाई में चल रहा है क्या जल रहा तेरा लेकिन गेम बजाने इतना असान नहीं है अरे यह सब बाते हमें क्यों सुना रहा है यह तो ह इतनी बार बोला है कि मेरे धंदे में तू अपनी खोपड़ी मत खुशा है कि तू अपना संभाल मुझे मेरा देखने थे समझी कि अ कि तुम लोग उसका गेम बजा सकते हो या नहीं कि पूछ रहे हैं हमसे हो पाएगा या नहीं आधाल हो जाएगा लेकिन टाइम लगेगा अगा कि वो कल दुबई कर लिए निकल रहा है कि उच्क आने के बाद ही कुछोगा अभी वह दुब्आ जा रहा है ह। आता ही उसके गेम बजादा लेंगी क्या वह आने तक हम उसका इंतजार पाठका मारना है तो यही अच्छा चांस है और यह क्या बोल रहा है कोली ख़तम करते हैं कि अर्चा चांस है तो जाना है तो आर बोल रहा है तो आर इपान पला है जब तक न बोले अंदर ही रहना अगर कुछ गडबर किया ना तो अधिया तोड़ दूगा जितना बोला है उत्रहेकर जादा दिमाग चलागा थोग दूगा कि कि अईञा जितना थावा से सकाझाँई हे खविर भील अगर ही यंदर ही वाला भील दूगादा बोले ना वनोला भील तो फड़ फनौब किंग 002 अभूख थाए भील कुछ झाल झाल हो झाल झाल को क्या झाल कुछ झाह गुरमिसंग अर्ण मैंन। अरे वो उपर क्या है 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 प्रवाइब लाइब। झाय। पाय। च च चत। पाय। पाय। उप च चत। बोला था मत कर मत कर धंदे की वाट लग जाएगी बोला था अराम से कौन सा रूंखाली है वो बोला यह रूंखाली है अब जिन्दकी भर भागते रहो या छुपते रहो दो दिन में सब सही हो जागा भाबी चुप अब इसके आगे कुछ भी बोला ना तो मुझ तोड़ दूगी तेरा अंदे लेकिजा इसको चल भाई आज आज कोई भी रूम भाड़े पर नहीं देने का किसी का भी फोन नहीं उठाने का वो चोक्रा लोग और डॉक्टर की दर है अब अब अपिलेट जा भाई इध जी मैं डॉक्टर को लेकर आती हूं हाँ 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 है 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 यह तु क्या कह रहा है डॉक्टर साम हाँ चोड़ के चला क्या बाई शिवा को मारते हुए तो ने देखा क्या हाँ हाँ है रख यह चूड़की चला गया जुआ है मैं अकेला हो गया था कि मैं कली आता हूं तब तक तुम अपने अपने भाई शंकर को संबल ला समझा क्या समझ गया ए रहे क्या हुआ हूआ हुआ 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 है तो रोक क्यों रही है मंगल जाता हुआ सब ठीक हो जाएगा मैंने पहले कहा था कि मच चाहूं कितनी बार रोका उसे, पर वो माना ही नहीं कवीता, जाल कि यहीं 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 जाल यहीं दो साननो प्राद नगा ना है, य हम भूमे, मुदल्क intent में लुटी नहां, नहां कि अलन को पर आ wages यहांया है यहां है, वर को फिस क को फिसे तो ज़स्टाओ लगथ सकत वन्यते है ब ़ैंव मत व्राफ नह सो तवफ फ neces दो अख मत ningún JULI जो नह जबाने लोर Müंह in उनज की ज़र नह सहतά ओस जबुटा नहीर वब। बमोरत झाल जब फोन है जब फोन जब फोन जब बोलो जब फोन जब लुम मैं जब फोन जब फो क्वर dispक जब फो Percy जब बोग Beauty हुइ mods कि आझ तेरा साल हो चुके हैं मैं जह चैन के नींद सोय हुई, मुझे हर पल हमेशा मेरे बहन की रोने की आवाजी सुनाई देती है, उसने मेरे सामने ही कसम खाई थी, कैसी कसम पता है? तुससे और तेरे बच्चों से वो कभी नहीं मिलेगी, और उसने अपनी कसम पूरी भी की, लेकिन तुससे शादी करवाना मेरी बहुत बड़ी गलती थी जो मैं भुगत रहा हूँ, आज के इस दिन का बहुत इंतिजार किया है मैंने, कहते हैं अगर सच्चे दिल से चाहो त उसे ब्रह्मान उसे पूरा करता है, और आज वो दिन आही गया, जह मैं तुझे अपने हां उसे सजा दूँगा माँ? माँ? बच्छो ! बच्छो ! बच्छो ! विश्णु उपर की तरफ चलो जन्दी सिद्धू सिद्धू चले जाओ से जाओ सिद्धू सिद्धू जाओ झलो जाओ सिद्धू ते हैंगे तूम स्कुर्टि себе जाल टूम लाच ठाल कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ है है का अपया कर दो कर का दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि आधे विलार ने है एह्वंद आप विला रहे है सर विकेटियर राम प्रसाद है स्तमांड जियो रिपोर्ट बैक होंग सर इसेट ऑफिशल और परसनल सर आई डिडिन्ट चेक दर नेक्स्टाइम प्लीज चेक इट सर मैंने ही चाहता कि ट्रेनिंग में कोई बाद हाए तेरे बाप ने तुझे बुलाया है त्या ओके सर बाद में मिलते हैं मुझे पापा ने किसलिए बुलाया होगा ठीके बागी सब तुम देख लेगा ओके सर अभिल टेक इलीव है वे गुड डे यंग मैं यहां क्यों आए हो किसलिए हो सब जानता हूं आप तो मेरे बारे में जानते ही हो ना तो यहां के क्यों सब बता क्या हो गया यह बहुत लोग एपसलूटली फाइन और ऐसी क्या परेशानी है एमर्जंसी चुट्टी क्यों लेने के लिए बोल रहे हो और इस तरह बीच में बुलाने का मतलब इससे मेरा रिकॉर्ड खराब हो सकता है इसलिए क्यों आया था तुझे पता है क्या उन्होंन शरम नहीं आती कुंडे की तरह बरताव करते हुए तु एक ब्रिकेडियर का बेटा है बूल गया क्या अगर इस तरह करता रहेगा तो बड़ा ओफिसर कैसे बनेगा और आप आपको कुछ नहीं कहना ऐसे मा मैं एक बात बोलूं क्या है मुझे नास्ता करो बहुत भूग ल लगी है पता है सब लोग क्या कहते हैं तुम्हारा बेटा यूनिफर्म की आड में एक गुंडा है इतने बड़े हो गये हो तुम यह सब करते अच्छा लगता है अकल है या नहीं सुनिया जी अब मैं आपके बेटे को और नहीं संभाल सकती अब आप और आपका बेटा आप क्या है प्रकाष जी अब आपकी बारी है चलिए शुरू हो जाईए लेकिन तेरी मां कुछ बाते तो सही बोल रही है तो हर चीज को मजाक में क्यों लेता है तुवहां जाता है तुझे वहां मिलता क्या है बता आप मुझसे चाहते क्या है रिगेडियर सुन्दर तो तुम्हारा फ्यूचर बर्बाद हो जाएगा जरा प्रैक्टिकली सोच कर तो देखो सोच कर देखा मैंने उसके बिना मेरी जिंदेगी कैसी लगेगी मैंने सोच कर देखा तो आगे मुझे पूरा भयान कंधेरा दिखाई दिया आप अपने दिल पर हाथ रख कर कहिए अगर आप मेरी जगह होते तो क्या करते बताईए मैं तेरे जैसा बेवकुफ नहीं हूँ जो ऐसी हरकत करूंगा कुछ भी करने से पहले मैं अपने माबाप की भावनाओं को समझूँगा सुनिए आपके बेवी चली गई मैं तुम्हारे साथ दोस्त की तर अब्याइव करता हूं लेकिन इस मामले में एक बाप की हैस्यत से पूछ रहा हूं इस बेकार के लफड़े को छोड़ो और मेरी बात मालों क्या बोलते हूं ठीक है छोड़ देता हूं देखिए कुंडली के अनुसार तो इन दोनों के 36 गुण मिल रहे हैं सम्मंद बहुत बढ़िया रहेगा जितना जल्दी हो सके शादी का मुरत निकलवा ही लीजिए ऐसी बात है तो समय बर्बाद नहीं करेंगे जितनी जल्दी हो सके हम ये शादी कर देंगे जैसा मैंने पहले कहा था मैं भी शादी के लिए तैयार हूं आप एक बार बामा से पूछ ले तो बामा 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 श्री शंत यही नाम है ना तुमारा श्री कांत आई थिंक यूर अमेजिंग जरा हटीए तो अंकल स्री सकन श्री कांत था था रख्त आप और अमारी जोडी बिल्कु पारफेक्टन कि अच्छी लाइफ पार्णर न के दिखाऊंगी तौमारी फैमली सो लफली आटी भी काफी अच्छी दिखती हैं अधर किज्ट्स आंप स्यूर अमेजिंग आमेजिंग अमेन जस्ट्स लुक अश्ट्स अच्छलि अच्छी जुस्ट्स लुक अमें लेकिन हम एक चोट ईसी प्रोब्लम है कैसी प्रोब्लम there is the problem तो क्या हुआ अब तो आ गया ना कैच इट मैं राम प्रसाजजी का बेटा रुदरा राम चन्द अल्सो बामा का बॉइफ्रेंड हूँ जरा उठिये उठिये दो क्या मतलब बामा मेरी होने वाली बीवी है अगर तू उससे शादी करना चाहता है तो मुझे मारना होगा अब खड़े होने को बोला तुझे रुदरा स्टॉपित क्या हो रहा है है आप टेंशन क्यों ले रहे हो मैंने कब बोला था कि मैं जरूर आउंगा और मैं शरीकांत तुझे अच्छे से रखे गए नहीं है जाना जरूर क्या है सर यह आपने हमें बेज़त करने के लिए अप हमें इस तरह से बदनाम क्यों कर रहे है थोड़ी सी भी तमीज नाम की चीज नहीं है क्या तुम है क्या सर पांस सेकंड में बेहोश हो गया सर अगरी बा पर का लेकर आईए मेरी तरह बामा मैं आ गए यह दोन वर्यांटी दो बज़े से पहले पहले इसे मिलेटरी अकेडमी से बाहर होना होगा फिर इस पर चार्शीट दाखिल होगा इसकी वज़े से मेरी बहुत बदनामी हो चुकी है मैं इसे ऐसे नहीं छोड़ूंगा इसे जेल की हवा खिलाऊंगा मैं एक्स्क्यूज मी सर मैंने और मेरी पतनी ने इसे बहुत समझाने की कोशिश की यह सब उसके फ्यूचर और रिकॉर्ड को खराब कर देंगे हमने उसे बहुत समझाया अब यह कोई छोटा बच्चा तो है नहीं जो इसे मार मार कर समझाएं जबान पर लगाम दीजिए आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे सारी गलती मेरे बेटे की ही है अपनी बेटी पर कंट्रोल नहीं है आपको मेरे बेटे के पर चार्ट शीट लगा रहे है यह कहां का न्याय है आप ज़रा न्याय धर्म की बात मत करिये तो बहतर होगा एक ब्रिगेडियर के घर में घुस कर धमकी देना कितना बड़ा जूर मैं पता है मैं कुछ सोच कर चुप बैठाओं अगर आप लोग अपने बे अपने बेटी को अस्ट्रेलिया भेज रहा हूं पर एक बात सुन लेचे यह लड़का उसके जिंदगे में नहीं आना चाहिए सोच रहा हूं कि सिविलियन बनकर जियूं सिविलियन वो क्यों मेरा यह आर्मी ऑफिसर बनना तुम्हारे पापा को पसंद नहीं है वह आमी ऑफिसर को पसंद करते हैं तुम्हें नहीं इन एनिकेस आम और गॉइं टूम्हें अगर मैं कोई डॉक्टर या एंजिनियर या अपनिया की दुकान पर काम करने वाला होता तो वह हमारी इसादी करेंगे तुम चाहे दो भी हो यह आटो ड्राइवर ट्रक ड्राइवर या बार ओनर तुम चाहे जो भी करोगे मैं तुम्हें ही बसंद करूंगी अल्स्ट लव यू तुम्हारे पापा कह रहे थे तुम कह यह जो नहीं लगा था मुझे अदमिशन मिलेगा लेकिन अब क्योंकि मिल गया है तो पापा कह रहे है आइ मस्ट को तुम क्या सोचते हो आइम दिंकेंग इस अगुड आइडिया तू देखो कुछ तिन हम दोनों अलग रहेंगे तो अच्छा होगा मैं पढ़ाई खतम कर लोंगी तुम ट्रेनिंग खतम कर लेना देन वील दू आजकल कितने लॉंग डिस्टेंस रिलेशन्शिप्स होते हैं क्या फरक पड़ता है यूनों दीस देज विद फेस्टाइम इन स्का प्यार हो गया तो तब मेरा क्या होगा अंग्रेश से प्यार चुप रहा हो मुझ जैसी इतनी क्यूट और खुबसुदत दड़की को पटाना बहुत मुश्किल होता है लेकिन उन्हें नहीं रोख सकती मैंने उसी दिन कहा था तुम सिर्फ मेरी हो सिर्फ मेरी हो मैं भी तो सिर्फ तुम्हारी अमानत हूं सिर्फ तुम्हारी मुझ पर भरोसा करूँ में तुम्हारी अमानत हूं सिर्फ तुम्हारी मुझ पर भरोसा करू यहीं सुना था उसकी जुबान से मैंने अगले हफ़ते वास्ट्रिया चली गई उसे देखे बिना मुझ से रहा नहीं गया। फिर थोड़े पैसे एक ठाठा करके मैं उसे मिलने ऐस चला गया था। आस्ट्रेलिया में जाकर उसे क्या मिला पर मिली कि नहीं मिली ठीक और लेकिन जानते हो उसने क्या भी यूखंजा रहा हूँ हो इसलिए चार सानों से मैं अपने दिल को समझा रहा अब मेरे लिए बामा कुछ नहीं है लेकिन कल ये लेट रहा है था उसके छोटे भाई ने मुझे जलाने के लिए इसे भीजा है ये तो शादी का इंविटेशन है पुलिस वाले से शादी कर रही है ये क्या बखवास कर रहा है यार उसकी शादी से मुझे कोई अतराज नहीं है लेकिन वो पुलिस वाले से शादी कर रही है I don't know sir कि तुम्हें बिना कुछ बोले तुम्हें छोड़कर जाने की वज़ा क्या थी कि तुम्हें छोड़ कर जाने की वज़ाः जानना नहीं जाोगे तूम मैं उसे कब कब कर भूला चुका हूं को दुबरा उस बात को क्यों दोहराना शायद प्यारे साई होता है और फिर हम फिर से मन जाएंगे वाट यह तो नहीं जाने वाले हैं लेकिन हम लोग जाना चाहते हैं कि बात क्या है लेटिनेंट हमारी यूनिट में सब लोग और इसको फॉलो करते हैं कभी हार नहीं मानतें नहीं में लोग जाएंगे लोग जाना चाहते हैं हाँ सजन मोरे घर आए हाँ सजन मोरे घर आए घर आए करूचर बजान तर्व में जिस जो나cen वायाओन अच्छुदी शुश्परी जतुश्पिज्टू कर दो है कि लिए करें टो है कि लिए करें जिए उत्मन सुख भावे जाजन मुझे जर्गाई, जाजन मुझे जर्गाई लुझे जिये जर्गाद मुझे जर्गाई झार्गै शिए नर्गाई तंतर्गै, जयले के खा namiveness तुट्र्गै टुट्र्गै करें है यह वोद यह वैए उसे खूज़े एक उज्व मिनुट्स का बात भूआ प्यास बेडें यह मुझे तुमसे बात करनी है सर्फ दो मिनिट के लिए मैं यहां तुम्हें परिशान करने के लिए नहीं आया हूँ टो मिनिट बहुत खुब्सूरुत लग रही हो इससे पहले तुम्हें ऐसा कभी नहीं देखा रुट्रा तम यहां से चले जाओ प्लीज यह शादी तुम्हारी मर्जे से हो रही है प्लीज गो जवाब दो मैं यहां से चला जहूंगा बामा आती हूँ क्या भी मुझसे प्यार करती हो कल तुम दूसरे की बीवी बन जाओगी उसके बाद मैं यह नहीं कह सकता क्यार्तvy बाध़। क्यार्ति क्यार्त्थ अ वाध़ी खले कि बाथ भी बांयत्था यह रहिएत्या आत्रुम्हार्स क्यार्त्भलों जह प्लित्विश्ण अ कर दो कि अभी भी है कि अभाँ प्री आफार कि अभी इसाजय को अभी है चलो उठाँ यह मेरी अमानत है सिर्फ मेरी रुद्रा अगर तुम इससे शादी करना चाहती हो तो पहले मुझे मारना होगा रुद्रा प्लीज सीन ग्रेट मत करो एक बार मुल्ले बस सुनाई नहीं देता चलो उठो पुलिस वाले की शादी है ना इसने चाहरो तरफ कुटे घरे हुए हैं रुद्रा फिर बात करते हैं गेट आउट आम सॉरी इस ओके अंकल इस ओके कोई बात नहीं मैं तरह आ रहा हूँ कर झांट कर दो कर वाल ह génér 토emen刘 ड कर दो जबें है बाद कहा दो संसी भी मालोड मां शट आप कर मा कमौन रुद्रा, एफ जारा यार कम एर जारा, क्या रुद्रा, क्या रुद्रा यार पुरिज एकैडमी में गोल्ल मेडलिस्ट हूं नेशनल लेवल बॉक्सिंग चेम्पियन वेल ड़न दामाद जी आपने तो कमाल कर दिया हम लोग यहां तुम्हें कंधे पर उठाकर ले जाने के लिए झानेया इभ सेन तुम्हें यहां तुम्हें धुद्झा ने रहत भी इन्यू दो, तेक ट्रेश्य और डिए कर्या बना वे! में पूर पेंदूर जर्णा जो चुर्णार जिए हो जिए को जिए जा जो कर दोनाएंगा थन हो अबario हुँ फुटे राथ हुआ था Has無गे हुआँ अ का लूर्ष यह जबा हुआंगा खञद आर दो थे हुआ हुआत्व और चार अज़ ह brack उड़तव tidak अज़ंगा लुद्रा, श्टॉप एट लुद्रा, श्टॉप एट अई ओके? क्यों कर रहे हो तुम यह सब? मैं भी तुम से यही पूछ रहा हूँ कि तुम ऐसा क्यों कर रही हो? तुम मुझे छोड़कर क्यों गई थी? पिछले चार साल से मैं तुम्हारे लिए तड़प रहा था आज मुझे इसका जवाब मिलना ही चाहिए आज तुम इससे शादी करने वाली हो ना? बेशक कर लो लेकिन उससे पहले तुम्हें मुझे जवाब देना होगा तुम्हें जवाब चाहिए ना? तो जाकर आपने पिताजी से पूछो आज मेरी जो यह हालत है ना? यह तुम क्या कह रही हो? जो कहना है साफ साफ बलो तो जाकर उन्ही से पूछो अगर तुम आमे ओफिसर नहीं बनते तो तुम बरबाद हो जातें और इन सबकी वज़ा तुम्हारे पिता जी होते पिता जी असा नहीं कर सकते बामा he's my best friend जब मैं आस्ट्रोलिया में थी उन्होंने मझे कॉल किया था उन्होंने मुझे तुमसे बात करने के लिए भी मना किया था अगर उन्होंने मना किया तो क्या तुम मुझे भूल जाओगी आंकिरार क्या कर सकती थी मैं तल्म में तुम्हें पता है मुझे अस वक कितनी तकलीफ हुई थी पॉरी तरह से चोट चुकी थी मैं I do come here on my my wedding day and ruin everything for me you've ruined everything for me चाले जाओ यहां से लीव अंधर आओ अला रेजी थोड़ा सालो ने अटी, थोड़ा सालो तुने चिकन लिया? तुने पास दस प्लीज बाड़े यो चिकन पाइओ यहाल तोदे लेली चिकन? क्या हुआ? शर्वार रहे क्या? अचुपकर यहलो जरह दाल पास करना? रुद्रा दो मुझे मुझे बताए बिना उन्होंने यह सब क्यों किया तुम कर सकती हो पर पापा यहाल पास किसी को भी नहीं बताया बिटा जब तुम दो साल के थे तब तुम्हारे बापा और मैंने अलग होने का फैसला किया था पर हम दोनों हो नहीं पाए इसकी वज़े तुम हो तुम हो कारण की हम दोनों मिलकर जी रहे हैं कि यह बात मुझे तुम्हें नहीं बतानी थी लेकिन आज बतानी बढ़ रही है क्योंकि हाला थी कुछ ऐसे हो गए हमारे अलग होने का कारण था तुम्हारे पापा का एक औरत की साथ ना चायज संबंध पापा ने लेकिन उसका इस बात से क्या संबंध है संबंध है वह औरत पामा की मा थी लेकिन वो रिष्टा जादे दिनों तक नहीं ठीका था पीच में ही जूट गया लेकिन थोड़े ही दिनों के बाद हमें कहीं से पता चला कि वो प्रेगनेंट है तो फिर बामा मैं नहीं जानती और हमने जानने की कोशिच भी नहीं की बिटा हम लोगों ने सोचा तुम्हारे और बामा की बीच जो रिष्टा है वो तीनेज इंफाच्वेशन हो सकता है कुछ दिनों के बाद बगल जाएगा लेकिन तुम लोगों का यह रिष्टा हाथ से आके पड़ गया तब हमें कुछ डॉल महसूस होने लगा इससे पहले कि यह बात हाथ से निकल जाए कुछ गलत नहीं हो जाए तुम्हारे बापा बामा के पास गये थे पिता जी ने उससे कुछ कहा था कि यह पापा ने उससे कुछ नहीं का वामा इसके बार में जानते हैं अब हम जानते हैं शाद उसकी माँ भी जानती होगी लेकिन उसके पापा को रुद्रा रुद्रा ये बात हम आम तुम्हें पहले बताते नहीं चाहते थे बेड़ा इससे इस सब में तुम्हारी कोई गलती नहीं है तुमने कुछ गलत नहीं किया तुम प्लीज रुद्रा रीली शॉरी सारी रुट्रा, सारी, सारी क्यों पिताशी, कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि आपको और कोई नहीं मिला किया कि यही तुम से मैं पूछू तो हूछ्युए बादे понять quanto इ終 रיए किया हो पित्र कोई नहने कि यहीं मिला को बवफ कि cetera हुछ पूदल डे कि अ.. ह secular कि मैं नहाए repo बादे एस से जहाया पिते हुआ हुआ को बादे है हुआ है हम र布 में उर्माननान प्रक एस अुप जाज बगे है